नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Acharya jagendra mishra। आज हम बात करेंगे आज के कन्या राशिफल की। उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 13 सितंबर 2020 रविवार का दिन है। अश्विनी मास कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि है और नक्षत्र है पुनर्वसु। अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बज के चालीस मिनट से लेकर बारह बज के सैंतीस मिनट तक रहेगा। दोस्तों, आज का जो सूर्य उदय होगा वह सुबह छह बजकर अट्ठारह मिनट पर होगा और आज का अशुभ समय होगा यानी कि दोपहर दो बजकर उनसठ मिनट से लेके चार बजकर अंठावन मिनट तक। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के विशेष गुड लक की। दोस्तों, आज इंदिरा एकादशी है, इसलिए भगवान विष्णु की पूजा आराधना करने से आपके जीवन में चली आ रही तमाम बाधाएं, तमाम कष्ट और परेशानियां दूर हो जाएंगी। आज के दिन किसी गरीब ब्राह्मण को पीले वस्त्र दान करें, पीले अनाज दान करें, या हो सके तो आप आज व्रत का संकल्प लें, सुबह स्नान ध्यान करके, और जब संकल्प लेते हैं तो आज के दिन घर में चावल बिल्कुल ना बनवाएं और पीले पुष्प और पीले चंदन धारण करें, पीले पुष्प अर्पित करें भगवान विष्णु को, जो आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। अब बात करते हैं आज के दैनिक यानी कन्या राशि के दैनिक राशिफल की, और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। आज हम बात कर रहे हैं कन्या राशिफल की। कन्या राशि वालों, आज के दिन आपके लिए बेहतर कोई शुभ समाचार करियर से लेकर मिल सकता है, चाहे वो पद प्रतिष्ठा मान सम्मान को लेकर हो या उच्च पद के लिए हो, या आप चाहते थे कि कहीं आपका यानी ट्रांसफर हो जाए, आपके मन मुताबिक आप जाना चाहते थे, तो स्थान परिवर्तन के भी योग बन रहे हैं। यानी आज आपके लिए शुभ समाचार जरूर मिलेगा करियर से लेकर। वेतन के वृद्धि, जो लोग प्राइवेट सेक्टर से जुड़े हुए हैं, कंपनी वगैरह से, उनके लिए वेतन में वृद्धि के योग बन रहे हैं। वैसे कन्या राशि वालों, आज के दिन आर्थिक रूप से मजबूती आ रही है, आपके करियर में भी धीरे धीरे यानी सुधार हो रहा है, पहले से बेहतर हो महसूस कर रहे हैं। खुद को थोड़ा सा उलझन किसी काम को लेकर यानी महसूस कर सकते हैं, यानी कि जो पहले उलझन थी उससे आप बाहर निकलते हुए नजर आएंगे। यहाँ पर कुछ चीजें आपको परेशान भी कर सकती है। स्टाफ के कुछ ऐसे लोग होंगे जिससे बातें हल्की फुल्की हो सकती है, तो आपको अपने वाणी पर और संयम से, धैर्य से काम लें, आपको सफलता जरूर मिलेगी। कन्या राशि वालों, आज के दिन अगर हम बात करें आपके बिजनेस व्यापार के लिए, तो देखिए आज आप कुछ प्रॉपर्टी वगैरह खरीदने के लिए सोच रहे हैं, घर बना बनाया सोच रहे हैं, या तो आप अपने घर के घर को बनाने की तैयारी के बारे में सोच रहे हैं। वैसे अगर आप कहीं निवेश करना चाहते हैं, धन वगैरह, पैसा वगैरह, आज तो निश्चित तौर पे आपके लिए शुभ समाचार है। बेहतर धन के आगमन आएंगे, सुख संपत्ति, धन और ऐश्वर्य से संपन्न रहेंगे आज के दिन। मां लक्ष्मी की कृपा आज के दिन रहेगी आपके लिए। वैसे अगर बात करें तो आकस्मिक धन लाभ के योग बन रहे हैं। लॉटरी, सट्टा, शेयर मार्केट में भी आपको लाभ होगा। साथ ही साथ कन्या राशि वालों, आज के दिन आपको कोई आकस्मिक धन लाभ भी मिल सकता है। कन्या राशि वालों, आज के दिन धन के मामले में आज आप यानी नई रणनीति भी बनाते नजर आएंगे।
यानी आज आपको लाभ ज्यादा मिलेगा। पारिवारिक जीवन में कुछ चीजें ऐसी हो सकती है जिससे मतभेद हो सकता है, यानी कि आपकी बातों को नजरअंदाज कर सकते कर सकते हैं, तो आपको ज़्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। वैसे घर का माहौल ठीक है, मांगलिक कार्यक्रम हो रहे हैं, घर में मांगलिक उत्सव हो रहे हैं और किसी धार्मिक जगह पर आप जा सकते हैं, शामिल हो सकते हैं। सामाजिक क्षेत्र में आपका मान सम्मान भी आज बढ़ेगा। वैसे आपके अगर वैवाहिक जीवन की बात की जाए तो कन्या राशि वालों, आपके जीवन साथी से आज आपको शुभ समाचार मिल सकता है संतान को लेकर। जो जातक अभी तक संतान से वंचित थे उनके लिए बेहतर और शुभ समाचार मिलने से आपके मन में तमाम खुशियां ही खुशियां रहेंगी और तालमेल भी बेहतर है। एक यानी वैवाहिक जीवन को कोई गिफ्ट चीज आज दे सकते, कीमती वस्तु दे सकते हैं, जैसे कि ज्वेलरी से संबंधित, सोने चांदी से संबंधित है, या हो सकता है हीरे की अंगूठी भी दे सकते हैं आप खुश होकर। अगर जो जो जातक सिंगल हैं, अविवाहित है, उनके लिए नए रिश्ते आने से उनके मन में खुशियां हैं, नए प्रस्ताव आएंगे। और यहाँ पर लव लाइफ की बात की जाए तो लव लाइफ में बहुत अच्छा है, धीरे धीरे यानी जो टेंशन था वो खत्म होता हुआ नजर आ रहा है और एक दूसरे को बातें शेयर कर रहे हैं, मीठी मीठी बातें हो रही हैं। जिंदगी के यानी बहुत सारे चीज़ों को आप एक दूसरे से शेयर कर रहे हैं और थोड़ी यानी भगवान के धार्मिक कार्यों में आप दोनों की रुचि बढ़ रही है, जिससे आप शामिल हो सकते हैं एक साथ होकर। स्वास्थ्य की बात की जाए तो कन्या राशि वालों, आज अपने स्वास्थ्य में ध्यान दीजिए, धीरे धीरे सुधार हो रहा है आपके स्वास्थ्य में। किसी उलझन में जो फंसे हुए थे, टेंशन था, मानसिक प्रेशर था, तो आप उससे बाहर निकलते नजर आएंगे। वाहन की खरीदारी करने का योग भी बन रहा है। तो कुल मिला के अगर स्टूडेंट की बात की जाए तो पढ़ाई पे फोकस बनाए रखें, वरना आज आपका मन नहीं लगेगा तो फिर दिक्कतें आ सकती है। दोस्तों के साथ ना घूमे फिरे, बल्कि अपने पढ़ाई पर फोकस बनाए रखें। कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो अच्छे रिजल्ट आने के योग बन रहे हैं। तो स्टूडेंट के लिए यहाँ पर आपको जितना मेहनत करेंगे उतना लाभ मिलेगा। कुल मिला के कन्या राशि वालों, आज आपका शुभ रंग रहेगा यहाँ पर सफेद और आपका भाग्य साथ निभा रहा है 87%। तो दोस्तों जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।